Class UKG subject SST ठीक? आज हम फ़ूड के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? फ़ूड। फ़ूड मैंने होता है खुराक। खुराक मीन्स खाना, जो हम खाना खाते हैं, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखो, फ़ूड से हमें एनर्जी मिलती है, फ़ूड से हमारी बॉडी की ग्रोथ होती है, फ़ूड से हाँ फ़ूड से आ, हमारे ऑर्गन को प्रोटेक्शन होती है, हमारे ऑर्गन जो है वो प्रोटेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो फ़ूड मतलब खुराक, फ़ूड मीन्स खुराक। खुराक में सबसे पहले हम पढ़ेंगे एनर्जी गिविंग फ़ूड। एनर्जी मतलब ऐसा, ऐसी खुराक जिससे हमें ताकत मिलेगी, ऐसी खुराक जिससे हमें ताकत मिलेगी, ठीक है। और एनर्जी गिविंग फ़ूड में कौन कौन सा आता है? एनर्जी गिविंग फूड्स में आता है सीरियल्स। सीरियल्स मतलब आता है सीरियल्स एंड शुगर। सीरियल्स मतलब अनाज और शुगर्स, ठीक। जैसे देखो शुगर, जैसे देखो, जैसे राइस, राइस हम खाते हैं, हैं? हम चावल खाते हैं, हम वीट, वीट मीन्स गेहूँ खाते हैं, हम कॉर्न, हम मक्की की रोटियाँ खाते हैं, कॉर्न खाते हैं, हम शुगर खाते हैं। शुगर निकलता है, शुगर केन प्लांट है, शुगर केन पौधा है, उस पौधे से शुगर निकलता है, ठीक है। तो ये था हमारा एनर्जी गिविंग फ़ूड में सीरियल्स और शुगर, राइस, वीट, कॉर्न और शुगर। उसके बाद हम फैट्स, हमें फैट्स कहाँ से मिलती हैं? फैट्स को हम लिपिड्स भी कह सकते हैं। हमें फैट्स कहाँ मिलते हैं? फैट्स हमें घी में होता है, घी में फैट होता है, घी हम खाएँगे तो हमें फैट मिलेगा। ऑयल में भी फैट होता है, तो हम ऑयल को लेंगे तो हमें फैट मिलेगा, ठीक है। ये था हमारा एनर्जी गिविंग फ़ूड के बारे में, ठीक। उसके बाद हम पढ़ते हैं बॉडी बिल्डिंग फ़ूड। क्या? बॉडी बिल्डिंग फ़ूड, जिससे हमारी बॉडी जो है वो स्ट्रांग और वो मजबूत हो जाती है, ठीक। इसमें आता है सबसे पहले पल्सेस। जितनी ज्यादा दालें हम खाएँगे उतनी बॉडी हमारी बिल्ड होगी, ठीक है। पल्सेस में ग्रीन ग्राम, जो हम ग्राम खाते हैं या ब्लैक ग्राम खाते हैं, ठीक है, जिसको हम मूंग भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ रेड ग्राम खाते हैं तो उससे हमें क्या मिलता है? बॉडी बिल्डिंग फ़ूड है ये। या हम बंगाल ग्राम खाएँगे या पीस मटर खाएँगे या बीन्स हम खाएँगे, बीन्स मतलब जो राजमा है, अगर वो खाओगे आप तो ये बॉडी बिल्डिंग फ़ूड होता है। क्या होता है ये? इसको कहते हैं बॉडी बिल्डिंग फ़ूड, ठीक है। या मिल्क प्रोडक्ट्स अगर खाओगे, देखिए जैसे मिल्क, मिल्क में प्रोटीन होता है तो प्रोटीन को कहा जाता है बॉडी बिल्डिंग फ़ूड। किसको? किसको कहा जाता है body building food? Body building food कहा जाता है प्रोटीन को, P R O T E I N, protein. Protein को कहा जाता है बॉडी बिल्डिंग फ़ूड। मिल्क के साथ अगर हम कर्ड लें, कर्ड भी लें तो ये भी एक बॉडी बिल्डिंग फ़ूड है। चीज लें, ठीक है, चीज और बटर, ठीक, पनीर आप खाओ या आप दही खाओ, ठीक, उसके बाद हम आते हैं नट्स। तो नट्स जो है ना, नट्स से भी प्रोटीन मिलती है। नट और उन प्रोटीन की वजह से हमारी बॉडी होती है स्ट्रॉन्ग। नट्स में आता है जैसे केश्यू नट, काजू, ठीक है, काजू खाए हैं आपने। वॉलनट, बादाम, सॉरी वॉलनट हो गया अखरोट है, या ग्राउंड नट, ग्राउंड नट हुआ, ग्राउंड नट क्या हुआ, ग्राउंड नट किसको बोलते हैं, ग्राउंड नट हुआ मूंगफली, या आलमंड, आलमंड मीन्स बादाम, ठीक है। जैसे हम आ, आ, इन फूड ये हो गया नट्स, ठीक है, इन नट्स को कहा जाता है ड्राई फ्रूट्स भी। क्या कहते हैं इनको, इनको कहते हैं ड्राई फ्रूट्स। क्या कहते हैं इनको, इनको ड्राई फ्रूट्स भी कहते हैं। Why they are known as dry fruits, इनको हम ड्राई फ्रूट्स क्यों कहते हैं, क्यों, क्योंकि हम इन, जब ये इनको हम सुखाते हैं और सुखाने के बाद हम इनको यूज करते हैं, ठीक। उसके बाद हम पढ़ते हैं प्रोटेक्टिव फूड। प्रोटेक्ट जो प्रोटेक्शन का काम करे, जो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करे, ठीक है। और प्रोटेक्टिव फूड में आता है हमारा एप्पल, सेब, संतरा, आम और ग्रेप्स। ये स्पेलिंग्स भी याद करनी है। एप्पल आ गया, ऑरेंज आ गया, मैंगो आ गया, ग्रेप्स आ गया, ये वो फ्रूट्स हैं, ये वो फल हैं जो प्रोटेक्शन का काम करते हैं, जिनको हम कहते हैं ये प्रोटेक्टिव फूड आ गया, ठीक। उसके बाद हम पढ़ते हैं वेजिटेबल्स कौन कौन सी हैं जो प्रोटेक्शन का काम करते हैं। इसमें आ गया हमारा लेडी फिंगर्स आ गया, पीज आ गया, मटर आ गया, क्रो कैरोट आ गया या टोमेटो आ गया, ठीक है। ये हमारे वेजिटेबल्स हैं जो प्रोटेक्टिव फूड में आते हैं। भिंडी आ गई, मटर आ गई, मूली आ गई या आलू आ गया, ये सॉरी टमाटो टमाटो टमाटर आ गया, ठीक। अच्छा, उसके बाद हम फास्ट फूड भी कभी कभार खा लेते हैं, तो फास्ट फूड भी हमारे लिए प्रोटेक्शन का काम करता है, ठीक। यहाँ do not take exposed food, exposed food हमने नहीं खाना है, जो हमारे जो खराब खाना है ना, खराब खाना, खराब खाना हमने नहीं खाना है, ठीक। उसके बाद हम पढ़ते हैं ड्रिंक्स। क्या कौन कौन सी ड्रिंक्स हम लेते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स लेते हैं हम। कोल्ड ड्रिंक में कौन कौन से लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक में हम कोला लेते हैं, ठीक है। कोल्ड ड्रिंक में हम लेमन लेते हैं, लेते हो ना, ऑरेंज लेते हैं, या हम कैरोट टमाटो जूस लेते हैं, हैं? या हम ऑरेंज जूस लेते हैं, संतरे का जूस, या हम गन्ना का जूस लेते हैं जिसको हम बोलते हैं शुगर केन जूस, ये भी हम लेते हैं। इसके अलावा हम हॉट ड्रिंक कौन सी लेते हैं, हॉट मतलब जिनको हम जो गर्म हम खाते, जो हम गर्म पीते हैं, वो क्या क्या आ गया, वो आ गई कॉफ़ी, ठीक है, कॉफ़ी हम लेते हैं या टी हम गर्म लेते हैं, और ये हम ठंडा लेते हैं जो बहुत ठंडी हो, कोका, लेमन, ऑरेंज, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अब आते हैं क्वेश्चंस पे। Why do you eat food, हम खाना क्यों खाते हैं? We eat food to grow and get energy. हम खाना इसलिए खाते हैं ताकि हमारी ग्रोथ हो, हम बढ़ें और हमें ताकत मिले। Tell the name of five, tell the name of four pulses. चार पल्सेस के नाम आपने बताने हैं। Green gram, black gram, red gram और बंगाल ग्राम आप पल्सेस में लिख सकते हो। इसमें बीन्स भी आप लिखोगे, ठीक है। Tell the names of four nuts. चार नट्स के बताओ नाम। केश्यू नट, काजू, वालनट, अखरोट, ग्राउंड नट आ गया मूंगफली, आलमंड आ गया बादाम। Which vegetables do you eat raw? We eat tomato and carrot raw. हम क्या टोमेटो और कैरोट रा को लेते हैं। Which which vegetables do you eat cooked है, कौन सी हम कुक्ड वेजिटेबल्स लेते हैं? We eat peas and lady finger cooked, है ना, पक्का हुआ, कुक्ड मतलब बना हुआ, पक्का हुआ खाना जो होगा। अच्छा, which food do you like to eat? आप किस किस्म का खाना पसंद करते हो? तो I like to eat sweet curd, nuts and fruits. ठीक, हम क्या क्या पसंद करते हैं? हम स्वीट्स खाना पसंद करते हैं, कर्ड खाना पसंद करते हैं, नट्स खाना पसंद करते हैं और फ्रूट्स खाना पसंद करते हैं। Which food you should not take? हम कौन सा फूड नहीं लेते? हम एक्सपोज जो खराब खाना है ना, खराब खाना और जो स्टेल फूड होगा, एक्सपोज और स्टेल फूड को हम, खराब खाने को हम नहीं लेते हैं, खराब खाना हम नहीं खाते हैं, ठीक है। ट्रेस एंड कलर, ये इसको ट्रेस करो, ये क्या है? ये आ गया हमारे पास एप्पल और ये है लेडी फिंगर, इन दोनों को आपने कलर करना है। इधर आपने एप्पल बनाना है और उस एप्पल को आपने कवर करना है, ठीक है। और ये लेडी फिंगर बनानी है और इस लेडी फिंगर को भी आपने कलर करना है, ठीक। ये था हमारा लेसन, तो इसको आपने याद करना है अच्छे से।